राम राम जी। ये धरनाजीवी और इनके गैंग ने तो कसम खा ली है, मतलब कुश्ती को एकदम बर्बाद, नेस्तो नाबूद करके छोड़ेंगे। इनकी बदमाशियां, इनकी, इनकी गद्दारी अभी तक बदस्तूर जारी है। आज की रिपोर्ट बता रहा हूं, कल की, कल की रिपोर्ट है, आज मैं इस पे वीडियो बना रहा हूं। National Games होने वाले हैं गोवा में। अब उसमें wrestling की टीम भी पार्टिसिपेट करेगी हर स्टेट से। अब सिंपल सा एक पुराना सा एक नियम है कि जो भी wrestling की स्टेट एसोसिएशन है वो एक सिलेक्शन या तो स्टेट चैंपियनशिप से हो जाती थी टीम में select, या फिर ट्रायल करा लेते हैं। तो जो स्टेट एसोसिएशन है वो अपने स्टेट की team select कर देती है। स्टेट एसोसिएशन कौन सी होती है? जिसको कि wrestling federation of India से मान्यता होती है, नंबर वन। स्टेट एसोसिएशन, मान्यता प्राप्त स्टेट एसोसिएशन का मतलब क्या है पहले तो यह समझ लीजिए। वह स्टेट एसोसिएशन जो कि कुश्ती संघ wrestling federation of India से मान्यता प्राप्त हो, पहली अर्हता। और दूसरी कि स्टेट ओलंपिक एसोसिएशन होती है, जैसे एक इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन होती है उसी तरह स्टेट ओलंपिक एसोसिएशन होती है। जो खेलों की जो प्रशासनिक व्यवस्था है उसको समझ लीजिए। ओलंपिक कराने वाली जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है उसको आईओसी कहते हैं, International Olympic Committee. International Olympic Committee हर देश में, हर टेरिटरीज में एक ओलंपिक एसोसिएशंस बनाती हैं, जैसे आईओए, इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, जिसकी अध्यक्ष आजकल पीटी उषा है, ठीक। वह Indian Olympic Association state Olympic associations बनाती हैं, जैसे Haryana state Olympic Association, Rajasthan state Olympic Association. तो एक तो हो गई ओलंपिक एसोसिएशन। ये सभी गेम्स की नियामक संस्था है, पर इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है ओलंपिक्स, और अब तो बड़े-बड़े जितने भी गेम्स होते हैं उनका आयोजन। अच्छा, अब ओलंपिक आयोजित करना है, आईओए ओलंपिक करा रहा है, पर कुश्ती कौन कराएगा? कुश्ती की एक अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय संस्था है यूडब्ल्यूडब्ल्यू, जो कि आईओए के लिए कुश्ती का ओलंपिक आयोजित करेगी, ठीक। तो एक तरफ आईओए, एक तरफ यूनाइटेड वर्ल्ड wrestling. अब यूनाइटेड वर्ल्ड wrestling कैसे कुश्ती का ओलंपिक आयोजित करेगी? आईओए के लिए यूडब्ल्यूडब्ल्यू, आईओए के नीचे यूडब्ल्यूडब्ल्यू, अब यूडब्ल्यूडब्ल्यू के नीचे विभिन्न देशों की और टेरिटरीज की रेसलिंग फेडरेशन, जैसे यूडब्ल्यूडब्ल्यू के नीचे कौन है? Russian wrestling federation, American wrestling federation, Chinese wrestling federation, wrestling federation of India. Wrestling federation of India के नीचे कौन कौन है? 26 स्टेट यूनिट्स, हरियाणा की यूनिट, पंजाब की यूनिट, यूपी की यूनिट, ठीक। अब हरियाणा स्टेट एसोसिएशन है, उसी तरह राजस्थान की स्टेट एसोसिएशन है। राजस्थान की स्टेट एसोसिएशन ने नेशनल गेम्स के लिए टीम चयन करके भेज दिया गया। अब रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया आजकल सस्पेंडेड है, निलंबित है, तो उसका काम धाम कौन देख रहा है? Ad hoc committee. Ad hoc committee में कौन है? भूपेंद्र सिंह बाजवा, जिनको कुश्ती की एबीसी नहीं पता और वो एक होटलियर व्यवसायी हैं, नाम मात्र के प्रशासक हैं कुश्ती के। अब कुश्ती का डेली का कामकाज कौन चला रहा है? राहु केतु नाम के दो चंगू मंगू। ये राहु केतु एडहॉक कमेटी में घुसे कैसे? धरनाजीवियों ने घुसाए। धरनाजीवियों ने कैसे घुसाए? अनुराग ठाकुर की कनपटी पे सट्टा, कनपटी पे कट्टा लगा के कि हमारे दो आदमी घुसाओ। इसी तरह वो जो ओवरसाइट कमेटी थी ना, उसमें भी इन्होंने बबीता फोगाट घुसाई। हमारा आदमी तो कोई ओवरसाइट कमेटी में है ही नहीं, हमारे से पूछ के नहीं बनाई ओवरसाइट कमेटी। अरे भैया, ओवरसाइट कमेटी एक निष्पक्ष संस्था है जिसने एक जांच करनी है, उसमें तुम्हारा आदमी, उनका आदमी, उनका आदमी नहीं बैठेगा, निष्पक्ष लोग बैठेंगे जो निष्पक्ष जांच। नहीं नहीं, हमारा आदमी तो बैठाना पड़ेगा भाई। अनुराग ठाकुर लेट गए इनके सामने, अच्छा भाई ले लो। बबीता फोगाट, वो बबीता फोगाट जिसने की धरना आयोजित किया, जिसने दिल्ली पुलिस से धरने की परमिशन मांगी, धरना आयोजित कराने वाली बबीता फोगाट थी, वो ओवरसाइट कमेटी की सब एक सदस्य बन गई, जांच कर रही है। खैर, अब एडहॉक कमेटी बनी, वो जो कि कुश्ती का काम का संभालेगी, उसमें मारा आदमी घुसाओ। अनुराग ठाकुर फिर लेट गया, लो जी ले लो। तो सब राहु केतु नामक दो चंगू मंगू जो कि धरना जीवियों के हित साधक हैं, कुश्ती के हित साधक नहीं है, मैं अभी बताऊंगा कैसे नहीं है। तो धरना जीवियों के ये दो चंगू मंगू, इनका एकमात्र एजेंडा क्या था? इन धरना जीवियों को किसी तरीके से एशियन गेम्स एवं अन्य बड़े टूर्नामेंट्स बिना ट्रायल के खिलवा दो। वो जो इन्होंने किया पूरे देश ने देख लिया, उसका रिजल्ट भी पूरे देश ने देख लिया।
ये स्पष्ट क्लियर हो चुका है कि चीफ कोचेस का पैनल और बाजवा डायरेक्ट सिलेक्शन के पक्ष में नहीं थे। इन चंगुओं मंगुओं ने पूरे देश को धोखा देके, पूरे कुश्ती समाज को धोखा देके बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट का सिलेक्शन एशियन गेम्स के बिना ट्रायल किया। उसका नतीजा पूरा देश देख चुका है। अब ये धरनाजीवी Wfi का चुनाव नहीं होने दे रहे, इन्होंने हाईकोर्ट से स्टे ले रखा है। अब चुनाव नहीं होने दे रहे तो भैया अब काम चलाऊ सरकार है, तो काम चलाऊ सरकार किसकी है? चंगू मंगू की। चंगू मंगू मीन्स जो ये धरनाजीवियों को चंगू मंगू है, जिनका नाम मैंने राहु केतु रखा हुआ है। अब इस वक्त भारतीय कुश्ती को राहु केतु रन कर रहे हैं। तो एडहॉक कमेटी ने जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की एफिलिएटेड बॉडी थी राजस्थान की, उनको बाकायदा ईमेल भेजी कि आप अपनी team select करके पंद्रह तारीख तक अपनी टीम की एंट्री हमें भेज दीजिए। जो वहां की Wfi की एफिलिएटेड बॉडी थी, उन्होंने एक बढ़िया सिलेक्शन किया और बेस्ट team select करके राजस्थान की उसकी एंट्री भेज दी। कल साहब पता चला कि राहु केतु नामक चंगू मंगू ने उस टीम को खारिज कर दिया और एक और बॉडी वहां पे हवा में क्रिएट कर दी, जो कि पहले बोलते थे जी हमारा भी हक है, हम भी हैं। तो जब Wfi की वोटर लिस्ट बन रही थी चुनाव के लिए, तो इसी एडहॉक कमेटी में एक तीसरा व्यक्ति जो कि एक रिटायर्ड जज है, मिस्टर मित्तल, उनको नियुक्त किया गया था। उनका काम था, वो रिटर्निंग ऑफिसर थे, उनको Wfi का चुनाव कराना था। उन्होंने बाकायदा हियरिंग की और ऐसे तमाम ग्रुप्स को इनवाइट किया जो कि ये दावा करते थे कि साहब हमको भी चुनाव में वोट देने का हक है। ठीक, तो बाकायदा राजस्थान की दोनों बॉडीज ने रिप्रेजेंट किया और उस जज साहब ने जो प्रेजेंट बॉडी है, जो कि Wfi और राजस्थान ओलंपिक एसोसिएशन से एफिलिएटेड है, उसको वोटिंग राइट दिया, मतलब उसको ही सही पाया। खुद एडहॉक कमेटी के ही रिटर्निंग ऑफिसर ने, जिसने वोटर लिस्ट बनाई। आज चंगू मंगू ने उस रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा सेलेक्टेड, not selected, मतलब संस्तुति की गई, मान्यता दी गई रेसलिंग एसोसिएशन की टीम को खारिज कर दिया, जो कि एक नंबर की टीम थी।
नई टीम बना के भेज दी और उसके बारे में बताया कि बाकायदा पैसे लेकर लड़कों का नाम सेलेक्ट किया गया है एक ऐसी बॉडी के द्वारा जिसकी कोई वैधानिक मान्यता नहीं है, ना उसके पास Wfi का एफिलिएशन है, ना राजस्थान स्टेट ओलंपिक एसोसिएशन का एफिलिएशन, कोई मान्यता नहीं है उसको। उसकी टीम को अब ये चंगू मंगू National Games खिलाएंगे। जो बढ़िया लड़के थे, जो एक नंबर टीम थी वो पहले सेलेक्ट हुई, तो उसका एक भी लड़का इस टीम में नहीं है। भाई एक बात बताऊं, अच्छा एक मिनट, टीम चाहे ये खिलाए चाहे ये खिलाए, लड़के तो बेस्ट होने चाहिए ना। अब जो इस टीम में है वो एक नंबर लड़के हैं, जो इस टीम में आई वो टोटली नई टीम बना दी, उसका एक भी लड़का इधर टीम में नहीं है। ये लड़के क्या हुए आखिर? इनका सिलेक्शन का क्या क्राइटेरिया था, किस क्राइटेरिया पे इनको सिलेक्ट किया गया था? और आपने अब देश को ये जवाब तो मिलना चाहिए ना, कुश्ती जगत ये जानना चाहेगा ना कि राजस्थान की जो बी टीम है या जो दूसरी वाली बॉडी ने जो team select करके भेजी, उनका सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या था, उन्होंने सिलेक्शन ट्रायल कहाँ किए, कब किए, कैसे किए? कुछ नहीं। चंगू मंगू की चल रही साहब, अंधी पीस रही है, कुत्ते चाट रहे हैं, हम लोग चुपचाप तमाशा देख रहे हैं और कुश्ती का बंटाधार हो रहा है, होता रहेगा जब तक Wfi के चुनाव नहीं होंगे और इस राहु केतु से कुश्ती को मुक्ति नहीं मिलेगी। आज की ये रिपोर्ट है। अच्छा, अभी राजस्थान की रिपोर्ट आई है, अभी आप देखते जाइए, अभी हरियाणा की team select पता नहीं क्या हुई क्या हुआ, वो सब भी देखना पड़ेगा। अन्य स्टेटों की टीमें कौन किसकी लड़ रही है। तो ये आज की रिपोर्ट है सब। ये चंगू मंगू और ये एडहॉक कमेटी और ये धरनाजीवी गैंग ने कसम खा रखी है कि कुश्ती को बर्बाद करके छोड़ेंगे और उनकी ये डिस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज लगातार जारी हैं। देखते हैं साहब कब तक जारी रहती है, हमारी भी निगाह बनी हुई है। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.